हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं aonetuition। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं class 12 की economics की syllabus को। स्पेशली ये वीडियो ahsec बोर्ड के लिए है। बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया कि सर आप economics के syllabus के ऊपर वीडियो बनाइए, तो उसी के लिए मैं ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मुझे Instagram पे भी फॉलो करके पूछ सकते हैं। Instagram का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। वीडियो को स्टार्ट करो उससे पहले मैं बता दूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको आर्ट्स और कॉमर्स से रिलेटेड ahsec बोर्ड के लिए सारे जो है ना सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो मिल जाएगा आपको। ahsec बोर्ड यानी कि class 12 और इलेवेंथ का स्पेशली, ठीक है। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो economics, ये रिवाइज syllabus है, जिसमें से हंड्रेड मार्क्स का पेपर में थ्योरी जो है आपका एटी मार्क्स का पेपर आएगा और ट्वेंटी मार्क्स का आपका प्रोजेक्ट होगा। यूनिट वाइज हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं मार्क्स को और पीरियड को। तो सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है वो है नेशनल इनकम, ठीक है। तो नेशनल इनकम से आप अगर देखोगे ना तो नेशनल इनकम से आपका कितना मार्क्स है, टेन मार्क्स है नेशनल इनकम से। तो टेन मार्क्स है हमारा नेशनल इनकम से। सेकंड जो चैप्टर है हमारा determination of income and employment, तो यहाँ से आपको ट्वेल्व मार्क्स का क्वेश्चन मिलेगा। थर्ड चैप्टर हमारा मनी एंड बैंकिंग है, इसमें से आपको सिक्स मार्क के क्वेश्चंस मिलेंगे। फोर्थ चैप्टर हमारा है गवर्नमेंट बजट एंड इकोनॉमी, तो यहाँ से आपको सिक्स मार्क के क्वेश्चंस मिलेंगे। और जो हमारा पहला बुक यानी कि मैक्रो economics का पांचवा चैप्टर है उसका नाम है ओपन इकोनॉमी, और यहाँ पे यहाँ से आप लोगों को मिलेगा छः मार्क के क्वेश्चंस। तो टोटल हो गए कितने हमारे फोर्टी मार्क्स। पहला बुक ये हो गया हमारा पार्ट ए यानी कि मैक्रो economics. दूसरा जो हमारा बुक है यानी कि पार्ट बी, तो पार्ट बी, पार्ट बी से हमारा मतलब ये है कि इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, तो ये सेकंड बुक का नाम है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ का जो सबसे पहला चैप्टर है वो है डेवलपमेंट एक्सपीरियंस। तो डेवलपमेंट एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस में क्या है, नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेकर नाइनटीन नाइन्टी के बीच में जो भी हुआ था उनके बारे में है, और यहाँ से आप लोगों का सेवन मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है। उसके बाद जो है हमारा chapter number seven, chapter number seven यानी कि इकोनॉमिक रिफॉर्म सिंस नाइनटीन नाइन्टी वन, तो यहाँ से फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा current challenges facing Indian economy, तो यहाँ से ट्वेंटी टू मार्क्स का क्वेश्चन है। तो ये चैप्टर जो है ना बहुत अच्छे से पढ़ना, ये एक अकेला लौता चैप्टर जो है ना ट्वेंटी टू मार्क्स कैरी कर रहे हैं। उसके बाद है चैप्टर नंबर नाइन, इस चैप्टर में क्या है, डेवलपमेंट एक्सपीरियंसेस ऑफ इंडिया, एक comparison of with neighbours. Neighbours मतलब वो पाकिस्तान चाइना के साथ कंपेयर किया जाएगा इंडियन इकोनॉमी को। तो यहाँ से आपको जो है ना सिक्स मार्क के क्वेश्चन मिलेंगे। टोटल हो गया कितने हमारे फोर्टी मार्क्स, तो फोर्टी और फोर्टी एटी हो गया। और पार्ट सी यानी कि प्रोजेक्ट मिलेगा हम लोगों को ट्वेंटी मार्क्स का, तो टोटल हो जाएगा हमारा हंड्रेड मार्क्स। अब देख लेते हैं कि चैप्टर्स में पढ़ने क्या क्या है आप लोगों को, ठीक है। तो बहुत लोगों को पता नहीं होता कि चैप्टर्स में एक्चुअली पढ़ना क्या है। तो सबसे पहले देखो हम लोग पहला बुक से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला बुक में हमारा national income and related aggregates, तो यहाँ से आप लोगों को क्या पढ़ना है, मैक्रो economics में यहाँ पे इसकी मैक्रो economics का मीनिंग है ना, emergence of macro economics, major sectors in an economy, जहाँ से आप लोगों को हाउस होल्ड, फर्म, गवर्नमेंट और एक्सटर्नल के बारे में पढ़ना है।
Basic concept of macro economics के बारे में पढ़ना है, जहाँ पे आप लोगों को मिलेगा consumption of goods, capital goods, final goods, intermediate goods, ठीक है, stock and flow, investment, gross investment, net investment and depreciation. तो ये फर्स्ट चैप्टर से ना ये सब है, और कुछ सेकंड चैप्टर से ये, फर्स्ट चैप्टर में ये और कुछ भी है, जैसे कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। यहाँ पे टू सेक्टर मॉडल आप लोगों को पढ़ना है, जिसमें से आप लोगों को कुछ प्रैक्टिकल्स भी करने हैं, वैल्यू एडेड या फिर प्रोडक्ट मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड और इनकम मेथड के प्रैक्टिकल सम्स आप लोगों को प्रैक्टिस करने हैं। फैक्टर कॉस्ट, बेसिक प्राइस और मार्केट प्राइस के बारे में, aggregate related to national income, तो ये सब सारे जो है ना आप लोगों को इनसे रिलेटेड सारे आप लोगों को सम्स भी प्रैक्टिस करना है, थ्योरी भी पढ़ना है आप लोगों को। तो यूनिट टू से देखोगे तो ये सब सारे टॉपिक्स हैं। मैं सारे टॉपिक्स को नहीं बताऊंगा क्योंकि ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, ये वीडियो सिर्फ syllabus के लिए था, ठीक है। कोई भी डाउट होना तो आप पूछना कि सर आप थोड़ा डिटेल में वीडियो बना दीजिए, तो मैं डिटेल में भी वीडियो बना दूंगा। जैसे मनी एंड बैंकिंग है, तो मनी एंड बैंकिंग से क्या क्या पढ़ना है, मीनिंग, फंक्शंस है ना, ये सब सारे टॉपिक्स, सेंट्रल बैंक के functions, limit to credit creations, ठीक है, demonetisation, policies, tools to control money supply. Next unit number four से आप लोगों को पढ़ना है गवर्नमेंट बजट के बारे में ना। तो ये सब कंटेंट है जो कि आप लोगों को पढ़ने हैं इस चैप्टर में, ठीक है। इस चैप्टर यानी कि इस बुक में पढ़ना है आपको, economics में पढ़ना है। I hope कि आपको ये वीडियो जो है ना इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आगे आपको किस सब्जेक्ट के ऊपर, किस चैप्टर के ऊपर
आपको जो है ना वीडियो चाहिए, आप कमेंट्स में ज़रूर कमेंट करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि आने वाला जो भी class 12 के वीडियो हो आप लोगों को रेगुलरली मिलता रहे, चाहे वो importantquestions हो, चाहे वो नोट हो, चाहे वो एक्सप्लेनेशन हो, सब कुछ आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।